Hey everyone, this is Madhu और आज हम लोग जो है वोकैब का अपना अगला पार्ट करने वाले हैं। तो देखिए इसमें हम लोग आज vocab number six hundred forty one से करने वाले हैं। तो कल के वीडियो में हम लोगों ने सिक्सटी जो है सिक्स हंड्रेड फोर्टी तक कर लिया था, ठीक है। तो देखिए आज का जो हमारा फर्स्ट वर्ड है ये है स्ट्रैंगल, ठीक है। इसका मतलब होता है गला घोट कर मारना या फिर to kill by pressing the throat, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद करेंगे। यहाँ पे स्ट्रैंगल जो वर्ड है इसमें ना एक देखिए वर्ड आ रहा है स्ट्रेंजर ना, अगर इसको हम रिलेट कर सकते हैं स्ट्रेंजर से, तो स्ट्रेंजर का मतलब होता है अजनबी, ठीक है, स्ट्रेंजर, ओके। आप देखिए क्या होता है कि अगर हम किसी भी अजनबी, अब बहुत सारे आपने ऐसे केसेस सुने होंगे ना कि अगर कोई बच्चा किसी अजनबी के साथ चला जाता है, उसे टॉफ़ी या बिस्किट का लालच लेकर के दे करके ले जाते हैं, फिर क्या करते हैं, फिर उसको मार डालते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे, अगर आप किसी स्ट्रेंजर से दोस्ती करेंगे तो क्या होगा, वो आपको गला घोट करके मार भी सकता है, ठीक है। स्ट्रैंगल, स्ट्रेंजर और गला घोट के मारना, ठीक है, इसको इससे हम लोग रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है यहाँ पे स्ट्रिक्टनेस, ठीक है। इसका मतलब होता है कठोर या स्ट्रिक्ट एंड डिमांडिंग, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, इसमें एक वर्ड आ रहा है कि देखिए यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है स्त्री, ठीक है। स्त्री ये हिंदी वाले स्त्री से हम लोग रिलेट कर लेंगे, स्त्री, और यहाँ पे एक जेंट आ रहा है तो जेंट को हम लोग जेंट्स से रिलेट, रिलेट कर लेंगे, जेंट्स ये इंग्लिश वाला, ठीक है, लेडीज एंड जेंटलमैन वाला। तो देखिए इसको हम ऐसे याद करेंगे कि स्त्री जो है, जो जेंट्स होता है वो स्त्री से ज़्यादा कठोर होता है, ठीक है। इसको हम इस टाइप से रिलेट करके याद कर लेंगे। देखिए यहाँ पे आ रहा ना स्त्री एंड उसके बाद देखिए जेंट भी आ रहा है, ठीक है। तो इस जो जेंट्स होते हैं वो स्त्री से ज़्यादा कठोर होते हैं, तो इस तो स्ट्रिगनेट का मतलब, स्ट्रिगनेट का मतलब होता है कठोर, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा अगला मीनिंग यहाँ पे स्ट्रोक, ठीक है। अब स्ट्रोक का मतलब होता है थपकी या फिर घड़ी के घंटे की जो घंटी बजती है, मतलब वन आवर हो जाता है ना उसके बाद टन टन बजती है तो उसे बोलते हैं, ठीक है। थपकी होता है या फिर इसका एक और मीनिंग होता है आघात, ठीक है। आघात मतलब किसी को आघात पहुंचाना, ठीक है, इस टाइप से याद करेंगे। तो देखिए इसमें एक वर्ड आ रहा है एस टी को अगर हम छोड़ देंगे तो यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है रोके, ठीक है। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे, एक कोई बच्चा है, ठीक है, वो अपनी मम्मी को रो रो के बहुत परेशान करता है, ठीक है। जब बच्चा, छोटा बच्चा अपनी माँ को रो रो के बहुत परेशान करता है तो उसकी माँ क्या करती है, कहती है कि चलो उसे नींद आ रही है कि थपकी दे दे करके उसे सुला देती है, ठीक है। तो बच्चा जब रो के परेशान कर रहा होता है तो माँ उसको थपकी देती है, ठीक है। तो इस टाइप से हम इसको रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारा सबड्यू, इसका मतलब होता है तीव्रता कम करना, to reduce the force of something, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है सब और इसके बाद एक वर्ड आ रहा है ड्यू, ठीक है, सब और ड्यू। और जो ड्यू है इसको हम लोग, हम लोग जो, जो कोल्ड ड्रिंक आती है ना ड्यू, उस वाले ड्यू से रिलेट कर लेंगे, माउंटेन ड्यू से, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सब और ड्यू, ओके। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि आ, कुछ लोग थे तो वो क्या कर रहे थे, बहुत ज़्यादा कुछ हार्ड वर्क करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, कुछ काम वाम करके जब वापस आते हैं तो बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, तो वो लोग माउंटेन ड्यू लेके आते हैं और सब लोग मिल करके माउंटेन ड्यू पी करके अपनी तीव्रता जो है, जो भी तीव्रता होती, तीव्रता अपनी कम करते हैं, ठीक है। अपना जो भी उन्होंने काम किया, काम का जो फोर्स, जो काम का फोर्स था उनके ऊपर, उस उन सबको जो है माउंटेन ड्यू पी करके उसको कम किया, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे, ठीक है, ओके। और तीव्रता कम करने के बाद फिर क्या है, फिर वो लोग काम आराम आराम से करने लगे, ठीक है। पहले बहुत जल्दी जल्दी कर रहे थे काम, और उसके बाद क्या किया, जब सब लोगों ने बैठ के माउंटेन ड्यू पिया फिर आराम से काम करने लगे, अपनी तीव्रता को उन्होंने कम कर दिया, ठीक है। इसको इस टाइप से हम लोग रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है, यहाँ पे अगला वर्ड है सबस्टेंशिएट, ठीक है। इसका मतलब होता है व्यक्तित्व को प्रमाणित करना, ठीक है, टू सपोर्ट अ क्लेम, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद कर सकते हैं, इसका मतलब होता है व्यक्तित्व को प्रमाणित करना, मतलब खुद को प्रमाणित करना, ठीक है। तो अब देखो इस यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है सब, ठीक है, तो ये हिंदी वाले सबसे रिलेट कर लेंगे। उसके बाद एक वर्ड आ रहा है स्टैंड, ठीक है, स्टैंड आ रहा है तो उसको हम स्टैंड से रिलेट कर लेंगे, स्टैंड मतलब खड़े होने वाला स्टैंड, ठीक है। उसके बाद एक वर्ड आ रहा है एट, तो एट को हम लोग एट या ईट से रिलेट कर लेंगे। एट मतलब ये भी ईट की क्या है, सेकंड थर्ड जो है थर्ड फॉर्म है, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे, सब स्टैंड ईट, ठीक है। अब क्या होता है कि एक जगह पे बहुत लोग दावत खाने जाते हैं, वहाँ पे क्या बैठने की पूरा इंतजाम होता है कि आप बैठ के खाइए, लेकिन सब लोग वहाँ पे खड़े होकर के खाते हैं, ठीक है। तो जो उसके ऑन जो भी पार्टी देते हैं वो वो कहते हैं कि भाई आप लोग बताइए, आप लोग प्रमाणित करिए कि आप लोग सब लोग खड़े होकर क्यों खा रहे हैं जब हमने बैठने की आराम से व्यवस्था करी है, ठीक है। तो उसको हम लोग इस टाइप से रिलेट करके याद कर लेंगे, सब स्टैंड एट, ठीक है। मतलब सब लोग क्या हो, सब लोग खड़े होकर के खा रहे होते हैं, तो जो पार्टी जिन्होंने अरेंज करवाई थी वो आकर के कहते हैं भाई प्रमाणित करो तुम लोग सब खड़े होके क्यों खा रहे हो जब मैंने बैठने का अच्छा इंतजाम किया हुआ है, ठीक है। आपको ऐसे ट्रिक लगेंगी फनी टाइप की, लेकिन ऐसे हम लोग याद करेंगे ना तो आपको एग्जाम के टाइम में याद आएंगे कि हाँ इसका मतलब ये होता है, ओके। उसके बाद देखिए नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड है हमारा सबटरफ्यूज। इसका मतलब होता है, यहाँ पे देखिए सबटरफ्यूज, इसका मतलब होता है कुछ हासिल करना लेकिन गलत तरीके से, ठीक है। आस्ट्रिक, आस्ट्रिक और dishonest way and achieving something, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, सब, यहाँ पे सब आ रहा है, उसके बाद एक वर्ड आ रहा है तीर, टेर करके, तो इसको हम तार से रिलेट कर लेंगे, ठीक है, सब तार। उसके बाद एक वर्ड आ रहा है फ्यूज़, ठीक है, तो इसको हम याद कर लेंगे सब तार फ्यूज़ करना, ठीक है।
तो अब देखिए क्या होता है कि आ, किसी घर में एक चोर जाता है चोरी करने के लिए, ठीक है। अब लाइट जल रही होती है, सब लोग देख रहे होते हैं, उसलिए इसलिए क्या कर देता है, उनके घर के सारे तारों को फ्यूज़ कर देता है और जब लाइट जब अंधेरा हो जाता है तब जा करके चोरी कर लेता है, ठीक है। मतलब चोरी करके जो भी उनके घर का सामान होता है सब हासिल कर लेता है। लेकिन क्या करता है वो, हासिल करता है सामान, लेकिन कैसे गलत तरीके से हासिल कर लेता है, क्योंकि वो किसी और का सामान था, उसे नहीं मतलब ऐसे लाइट वाइट मतलब जो है उनके घर के काट के तार फ्यूज़ करके फिर वो गलत तरीके से उनके घर का सामान हासिल कर लेता है, ओके। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा सबटल। इसका मतलब होता है सूक्ष्म, बारीक लेकिन महत्वपूर्ण, ठीक है, स्मॉल बट इंपॉर्टेंट। अब देखिए यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है सब और उसके बाद एक वर्ड है टेल, तो टेल को हम लोग टेल से रिलेट कर लेंगे। टेल मतलब कहने वाला टेल, ठीक है, टेल मतलब कहना, ठीक है। अब देखो क्या होता है, इसको एक स्टोरी से रिलेट करते हैं कि एक लोग एक लोग होते हैं वो अपना घर बनवा रहे होते हैं, ठीक है। और जो घर के बाहर की जो डिज़ाइन होती है वो बहुत ही बारीक, बहुत ही सूक्ष्म, मतलब बहुत छोटी छोटी सी वहाँ पे वो डिज़ाइन बनवाते हैं, ठीक है। कुछ कुछ पैटर्न वो छोटा छोटा सा बनवाते हैं और जो है बहुत बड़ी बड़ी सी डिज़ाइन बनवाते हैं, ठीक है। लेकिन जो छोटी वाली बारीक डिज़ाइन थी वो सब लोग आते हैं, सब लोग उसी के बारे में बात करते हैं, सब टेल, ठीक है, सब लोग उसी के बारे में बात करते हैं, टेल मतलब बात करना, ठीक है, सब लोग उसी के बारे में बात करते हैं। इसीलिए जो जिन जिनका घर होता है वो कहते हैं कि ये बारीक तो है लेकिन ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि सब लोग इसी के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। और जो बड़ी डिज़ाइन बनी, जो बड़े बड़े पैटर्न बने, उसकी कोई भी तारीफ नहीं कर रहा है, ठीक है। तो उसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे, सबटल मतलब सब लोग बात कर रहे थे किसकी, बारीक और महत्वपूर्ण डिज़ाइन की, ठीक है। तो बारीक और महत्वपूर्ण से रिलेट करके हम लोग याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा सबके, उसके बाद अगला वर्ड है सिक्योर, ठीक है। इसका मतलब होता है समय पर सहायता करना, help given to someone in need, ठीक है। अब देखिए इसमें एक वर्ड आ रहा है शक, ठीक है, इसको हम ना शक से रिलेट कर सकते हैं, शक, किसी पर शक करने वाला शक, ठीक है, शक और और, ठीक है, और इसको यहाँ पे अवर है, इसको हम लोग और से रिलेट कर लेंगे, हिंदी वाला और, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, इसका मतलब होता है समय पर सहायता ना करना। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करते हैं कि एक हस्बैंड वाइफ होते हैं, तो जो उनकी वाइफ होती है वो हमेशा शक करती है कि मेरा हस्बैंड बाहर जाता है, पता नहीं क्या करता है, किससे बात करता है, क्या करता है, मतलब उनके दिमाग में हमेशा ये चलता रहता है और उससे अपने वो हस्बैंड से लड़ाई झगड़ा भी करती हैं, ठीक है। और एक बार क्या होता है, उनकी वाइफ कोई कोई प्रॉब्लम हो जाती है, मतलब कोई उनको अपने हस्बैंड की हेल्प चाहिए होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, तो उनके हस्बैंड टाइम पर आकर के उनकी हेल्प नहीं करते हैं, ठीक है। तो वो जो है गुस्सा आ जाती है, वो अपने हस्बैंड से कहती है कि समय पर तुम सहायता करने के लिए नहीं आए, तो वो उनके हस्बैंड जवाब देते कहते हैं तुम शक और कर लो, ठीक है, वो कहते हैं तुम और शक कर लो, लड़ाई झगड़ा कर लो और फिर मैं आऊँगा समय पे सहायता करना तुम्हारी, ठीक है। तो उसको हम लोग इस टाइप टाइप से स्टोरी से रिलेट करके याद कर लेंगे, ओके। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा सूली, ठीक है, इसका मतलब होता है दाग लगाना या फिर Stain to spoil someone perfect reputation, ठीक है। अब इसको देखिए हम लोग ऐसे याद करेंगे, दाग लगाना, ठीक है। अब यहाँ पे सूली को हम लोग सूली से रिलेट करेंगे। सूली होती है ना जिस पे सूली पे चढ़ा देते हैं, राजा महाराजा लोग क्या करते हैं, जो गलत काम करता है उसको सूली पे चढ़ा देते हैं, ठीक है। तो इसको हम ऐसे याद करेंगे कि अगर आप किसी, कोई भी इंसान है, कोई भी बहुत ही इज्जतदार इंसान है, उससे क्या करेंगे, अगर उसके दामन पर आप दाग लगाएंगे तो क्या, क्या होगा, तो आपको सज़ा मिलेगी कि आपको सूली पर चढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। किसी अच्छे इंसान के दामन पे अगर आप दाग लगाएंगे तो वो, वो, तो आपको क्या पनिशमेंट मिलेगा, आपको सूली पे चढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। तो सूली मतलब दाग लगाना होता है, ओके। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए सेल्सी, इसका मतलब होता है उमस भरा, वार्म एंड मॉइस्ट। अब इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे, यहाँ पे सेल्सी, सेल, तो सेल को हम लोग सन से रिलेट कर लेंगे, ठीक है। सन मतलब, अ, आसमान वाला जो सूरज, सूरज वाला सन, ठीक है। और ट्री को हम लोग तेजी से रिलेट कर लेंगे, ठीक है, तेजी। तो क्या होता है, सेंट्री मतलब सन तेजी, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। तो देखिए अगर सन बहुत तेजी से चमकता है, इसका मतलब क्या होता है, बहुत तेजी से चमकता है, जिस दिन बहुत ज़्यादा धूप होती है उस दिन क्या होता है कि उमस भरा दिन होता है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा उमस होती है। तो उसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे कि सन अगर तेज़ी से चमक रहा है, इसका मतलब क्या है कि आज पूरे दिन बहुत ज़्यादा उमस होने वाली है, ओके। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा सैम, सेम्पेटियस, ठीक है, ठीक है। इसका मतलब होता है भरपूर या फिर लग्जरियस, शोविंग वेल्थ, ठीक है, जो बहुत पैसे दिखाता है कि हाँ हमारे पास बहुत सारे रुपए पैसे, इस टाइप से, ओके। तो देखिए इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे एक वर्ड है सैम, ठीक है, तो इसको हम सैम से याद कर लेते हैं कि सैम नाम का एक लड़का था, ठीक है, सैम। और उसके बाद सैम पता, पता मतलब हिंदी वाला पता, लोग बोलते हैं ना पता है ना, वो वाला पता, ठीक है। और अस, अस मतलब हमारे, ठीक है। अब जो सैम होता है वो अपनी क्लास में जाता है, सारे बच्चों से कहता है पता है तुम्हें हमारे पास ना बहुत सारे पैसा है, मेरे पास बहुत सा, बहुत जो है मेरा जो घर है बहुत ही लग्जरियस है, मेरे पास बहुत सारे रुपए पैसे धन दौलत है, क्योंकि मेरे पापा बहुत ही अच्छी, मतलब उनका बहुत अच्छा बिजनेस है, इसलिए हमारे पास बहुत ज़्यादा ऐश और आराम से हम लोग रहते हैं, ठीक है। तो सैम कहता है कि पता है हमारे पास बहुत सारा, मतलब मेरे, मेरा जो, अ, जो मेरा जीवन है वो भरपूर है, हर चीज़ से भरपूर है, मतलब किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, ठीक है। तो सैम सारे क्लास अपने क्लासमेट से कहता है कि तुम लोगों को पता है कि हमारा, हमारा जो जीवन है बहुत ही भरपूर है हर चीज़ से, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखो स्यू मोटो, इसका मतलब होता है खुद ही, ऑन इट्स ओवन, ठीक है। तो स्यू मोटो को हम लोग ऐसे याद कर लेंगे, स्यू जो है वर्ड है इसको हम लोग सुनो से याद कर लेंगे, सुनो, और मोटो को हम लोग मोटो से रिलेट कर लेंगे, ठीक है, मोटो। अब देखो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करेंगे कि आपके क्लास में एक लड़की होती है, ठीक है, अब वो बहुत मोटी होती है, जब मोटी होती है तो सब लोग उसे मोटी मोटी कह करके चढ़ाते हैं, ठीक है, सब उसको मोटी कहते हैं, सुनो मोटू, सुनो मोटो, सुनो मोटो। तो वो क्या करती है, अब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है कि मुझे सब लोग मोटो कहते हैं। तो वो क्या करती है, वो कहती है कि अब मैं अपना वेट लॉस करूँगी, तो खाना पीना छोड़ देती है और जो है, जो हेल्दी चीज़ें होती हैं वो खाने लगती है। तो उसकी एक फ्रेंड होती है, वो कहती है कि सुनो मोटो, अगर तुम्हें अपना वजन कम करना तो तुम्हें खुद पर मेहनत करनी होगी, खुद ही मेहनत करनी होगी, मेहनत करनी होगी। सिर्फ खाना पीना छोड़ने से, हेल्दी फूड खाने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें एक्सरसाइज करना होगा, तुम खूब सारा एक्सरसाइज करोगे, खुद ही अगर तुम मेहनत करोगी तभी तुम जो है पतली होगी, ठीक है। वो क्या कहती है, सुनो मोटो, तुम्हें खुद ही अपने ऊपर मेहनत करनी होगी। तो तो स्यू मोटो का मतलब होता है खुद ही, ओके। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है यहाँ पे हमारा सर्ज, ठीक है। सर्ज का मतलब होता है तीव्रता से बढ़ना, अ सडन और ग्रेट इंक्रीज, ओके। अब देखो जो सर्ज है इसको हम लोग मर्ज से रिलेट करके याद कर लेंगे। मर्ज मतलब ये हिंदी वाला मर्ज है, मर्ज का मतलब होता है बीमारी, ठीक है। अगर गाँव में बोलते हैं ना मर्ज, क्या मर्ज है, तो मर्ज का मतलब होता है बीमारी, ठीक है। तो तीव्रता से बढ़ना, ठीक है। अब देखो क्या होता है कि आ, अभी क्या होता है कि जब तक कि कोई इंसान बीमार है, ठीक है, उसको थोड़ी बहुत सी प्रॉब्लम होती है, तब तक कि वो क्या होता है हॉस्पिटल नहीं जाता, डॉक्टर को दिखाने नहीं जाता। लेकिन जैसे ही उसकी मर्ज, जो उसकी जो उसकी मर्ज है वो तीव्रता से बढ़ने लगती है, ठीक है, और जो जब तक स्लो स्लो बढ़ता है ना तब तक चलो ठीक है, लेकिन जब बढ़ती है ना, जो मर्ज होती है वो बढ़ती है तो बहुत तीव्रता से बढ़ने लगती है, ठीक है, तब वो भागा भागा हॉस्पिटल जाता है, ठीक है। तो इसको सर्ज को हम लोग मर्ज से रिलेट कर लेंगे कि मर्ज जब तीव्रता से बढ़ती है ना किसी की, तब वो हॉस्पिटल जाता है डॉक्टर को दिखाने के लिए। तो सर्ज का मतलब होता है तीव्रता से बढ़ना, ओके। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड है यहाँ पे स्वेद, ठीक है। स्वेद का मतलब होता है कपड़े या ज़मीन का टुकड़ा, बोर्ड स्ट्रिप्स ऑफ क्लोथ और लैंड, ओके। अब देखिए स्वेद में एक वर्ड आ रहा स्वेट, अगर आप रिलेट करिए तो स्वेट एक वर्ड आ रहा है, ठीक है। स्वेट का मतलब होता है पसीना ना, स्वेट का मतलब क्या होता है पसीना। अगर आपको बहुत सारा पसीना आ रहा होगा तो आपको क्या चाहिए, कोई कपड़ा चाहिए पसीना पोंछने के लिए, कोई रुमाल, हैंकी, कुछ भी चाहिए, ठीक है। तो स्वेट को हम लोग स्वेट से रिलेट कर लेंगे। स्वेट अगर आपके आ रहा है तो आपको कपड़ा चाहिए स्वेट को साफ करने के लिए, ओके। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा साइकोफेंसी, इसका मतलब होता है चापलूसी और attempt to win favour by flattery, ठीक है। अब देखिए कोई अगर आपका फ्रेंड है वो साइको मतलब थोड़ा बहुत मतलब वो बहुत ही साइको टाइप का है, तो अगर आप उससे बहुत ही फैंसी बातें करेंगे, फैंसी मतलब बहुत ही जो है उसको इम्प्रेस करने वाली बातें करेंगे ना, तो अगर आप उससे चापलूसी करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा आपसे खुश होगा, ठीक है। अगर आपका कोई फ्रेंड साइको है, अगर आप उसके सामने फैंसी बातें करेंगे, उसकी चापलूसी करेंगे, तो बहुत ज़्यादा आपसे हैप्पी रहने वाला, ठीक है। बहुत लोग होते हैं अगर उनकी आप चापलूसी करेंगे तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए सिम्पोजियम, सिम्पोजियम का मतलब होता है विचार गोष्ठी या फिर ऑफिशियल मीटिंग, ठीक है। कभी कभी होता है कि हिंदी अगर आपको नहीं समझ में आ रही तो एक बार इंग्लिश भी देख लीजिए, इंग्लिश समझ में आ जाएगी कि क्या लिखा है वर्ड, ठीक है। तो देखिए इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे कि सिम मतलब सिम नाम की एक लड़की होती है, सिम्स नाम होता है ना, वैसे सिम नाम होता है, ठीक है। मतलब सोच लो किसी का नाम है सिम, ठीक है।
और जो पोसियम है इसको हम लोग पोजीशन से रिलेट कर लेंगे। पोजीशन का मतलब होता है कि अपनी स्थिति लो, अपनी स्थिति लो, मतलब जो आपकी स्थिति है, जो आप पोजीशन पे हो, अपनी पोजीशन लो, ठीक है। अब देखो क्या होता है कि एक ऑफिस होता है तो वहाँ पे मीटिंग, जो उसके बॉस होते हैं वो एक मीटिंग जो है रखते हैं, ठीक है, कि सब लोग मिलिए मीटिंग करनी है, कुछ बात करनी है, ठीक है। तो एक नाम, एक लड़की होती है जिसका नाम होता है सिम, वो फ़ोन चला रही होती है, ठीक है। तो उसके बॉस कहते हैं सिम अपनी पोजीशन लो, यहाँ पे एक ऑफिशियल मीटिंग रखी गई है, ठीक है। तो सिम पोजीशन लो, यहाँ पे क्या है, ऑफिशियल मीटिंग रखी गई है, ठीक है। तो सिम्पोजियम मतलब होता है ऑफिशियल मीटिंग, ओके। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए वर्ड है यहाँ पे सिंक्रोनाइज, ठीक है। सिंक्रोनाइज मतलब होता है एक ही समय पर होना, to happen at the same time. तो इसको ना आप ऐसे याद कर लीजिए, सिंक्रोनाइज मतलब होता है एक ही समय पर होना, ओके। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा टेंजिबल। टेंजिबल का मतलब होता है जिसे छूकर महसूस किया जा सके, ठीक है, real which can be touch experience, ठीक है। अब देखो टेंजिबल इसका मतलब मूर्त भी होता है, मूर्त आपने पढ़ा होगा ना, मूर्त अमूर्त ये वाला, तो मूर्त जिसे हम छू सकते हैं, जिसे महसूस कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं। यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है तंग, तंग मतलब होता है किसी को परेशान करना, ठीक है। तो तंग, तंग से हम याद कर सकते हैं कि कोई बच्चा है, कोई उसकी मतलब कोई लेडी बैठी है, उसको छू के बार बार जाता है, भाग जाता है, फिर छू के फिर आता है, फिर छू लेता है, फिर भाग जाता है, तो उसे बार बार तंग कर रहा होता है, छू छू करके उसे तंग कर रहा होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके थोड़ा सा याद कर लेंगे, ओके। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा टॉडरी, ठीक है। टाउड्राई मतलब होता है सस्ता व भड़कीला, चीफ एंड गॉडी, ठीक है। अब देखो क्या होता है, यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है टाउ, तो हम लोग टाउ को टॉवेल से रिलेट कर सकते हैं, टॉवेल, टॉवेल। उसके बाद यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है ड्राई, ठीक है, ड्राई, तो ड्राई को हम लोग ड्राई से ही रिलेट कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए अगर आप नहाने जाते हैं, ठीक है, तो आपको अपनी बॉडी को ड्राई करना है, तो आप क्या करेंगे, टॉवेल से ड्राई करेंगे, ठीक है। लेकिन सोचिए अगर आपके घर में कोई फंक्शन है, ठीक है, आप तो आ, बहुत सारे गेस्ट आए होते हैं, तो वो आपकी जब अगर आपके पास कोई भी सस्ती सी भड़कीली सी बहुत ही डार्क डार्क कलर की टॉवेल है, तो वो लोग देख के जो है आपको कुछ भी आपके ऊपर कमेंट कर सकते हैं। इसलिए अगर आप टॉवेल से ड्राई करने जा रहे हैं अपने आप को, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा अगर आपके घर पे की कोई फंक्शन होगा कि आपके पास बहुत ही सस्ती और भड़कीली टॉवेल ना हो, ठीक है। इस टाइप से इसको हम रिलेट करके याद कर लेंगे, टॉवेल और ड्राई, ठीक है। मतलब टॉवेल से क्या करना है, सुखाना है अपने आप को, तो आपके पास टॉवेल कैसी चाहिए, आपके पास थोड़ा सा अच्छी वाली और अच्छी टॉवेल चाहिए, ठीक है। तो सस्ती और भड़कीली ना हो, ना हो, ऐसा आपको याद रखना, ठीक है। तो इस टाइप से हम लोग रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए अगला के बाद देखिए हमारा अगला वर्ड है टेमेरिटी। टेमेरिटी का मतलब होता है हिम्मत या फिर बोल्डनेस, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, ट जो टा आ रहा है इसको हम लोग दा से रिलेट कर सकते हैं, दा, उसके बाद मेरिटी एक वर्ड आ रहा है तो इसको हम लोग मेरिट से रिलेट कर सकते हैं, मेरिट मतलब योग्यता, ठीक है। तो देखिए इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर सकते हैं द मेरिट, ठीक है। अगर आपके अंदर कोई योग्यता होगी, ठीक है, अगर आपके अंदर कोई योग्यता होगी तो आपके अंदर बहुत ज़्यादा हिम्मत होगी किसी से भी बातचीत करने की, ठीक है। अगर आपके अंदर कोई योग्यता नहीं है तो आप अगर किसी से बातचीत करना चाहेंगे ना तो आपको एक बार घबराहट होगी कि ये इंसान इतना पढ़ा लिखा है और मेरे अंदर कोई योग्यता नहीं, मैं इसके सामने कैसे बात करूँ, क्या बात करूँ, इस टाइप से, ठीक है। तो द मेरिट, अगर आपके अंदर योग्यता होगी तो आपके अंदर हिम्मत ऑटोमेटिक आ जाएगी किसी से बातचीत करने की, ठीक है। तो टेमेरिटी मतलब द मेरिट, इसको हम लोग रिलेट कर सकते हैं, इसका मतलब क्या होता है, हिम्मत, ओके, बोल्डनेस, बहादुरी। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा टेम्परेट, ठीक है। टेम्परेट का मतलब होता है संयम रखने वाला, सेल्फ कंट्रोल, ठीक है, टेम्परेट। अब देखो टेम्परेट को हम लोग टेम्परेचर से भी रिलेट कर सकते हैं या फिर इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर सकते हैं टेम्पर और एट, ठीक है, टेम्पर एट या फिर टेम्पर एट, एट इसमें आ रहा है ना इसलिए हमने एट से रिलेट कर लिया, आप ईट से भी रिलेट कर सकते हैं क्योंकि उसी के फॉर्म है ना एट ईट। तो देखो टेम्पर मतलब होता है गुस्सा, ठीक है, टेम्पर मतलब क्या होता है, गुस्सा होता है, आप लोगों ने सबने सुना होगा। तो अगर गुस्से को हम अपने खा जाते हैं, मतलब समझो हमें बहुत गुस्सा आ रहा है, ठीक है, लेकिन हमने अपने गुस्से को क्या कर लिया, कंट्रोल कर लिया, मतलब खा लिया अपने गुस्से को, तो हम क्या कहलाएंगे कि भाई ये इंसान तो बहुत ही संयम रखने वाला है, ठीक है, क्योंकि इतनी बात हो गई इसको गुस्सा ही नहीं आया, ओके। तो टेम्परेट का मतलब होता है संयम रखने वाला, या टेम्पर और एट से हम लोग इसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड है टेम्पेस्टियस, ठीक है, इसका मतलब होता है प्रबल भावना से ओत प्रोत, फुल ऑफ स्ट्रॉन्ग इमोशन, ठीक है। आप देखो इसको हम लोग कैसे रिलेट करके याद करते हैं। अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद करें, इसको हम लोग ना टेम्पल से याद कर सकते हैं। टेम्पल, टेम्पेस्ट आ रहा है इसमें, तो आप इसको ना टेम्पल से ही याद कर, कर लीजिए। टेम्पल मतलब मंदिर होता है ना, टेम्पल मतलब। तो देखिए अगर आप क्या, क्या कभी मंदिर जाते हैं, ठीक है, मतलब आप बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में होते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपके पास समस्याएं होती हैं, आपकी बात सुनने वाला कोई नहीं होता, और अगर आप टेम्पल में जाते हैं, ठीक है, भगवान जी के सामने अपनी सारी प्रॉब्लम सारी बातें कह देते हैं, तो क्या होता है, तो आप उस समय क्या हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा प्रबल भावनाओं से ओतप्रोत हो जाते हैं, ठीक है, फुल ऑफ स्ट्रॉन्ग इमोशन, आपका भगवान के साथ एक स्ट्रॉन्ग इमोशन जो है कनेक्शन बन जाता है, ठीक है। तो टेम्पल, इसको जो है हम लोग टेम्पल से रिलेट करके याद कर लेंगे, ठीक है, टेम्पेरियस, टेम्परेटियस को, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा टेंडेंसियस, ठीक है। अब इसका मतलब होता है किसी, किसी जो है मत का पक्षधर होना या फिर supporting a party, particular opinion, okay. तो देखिए इसको हम लोग कैसे याद करें, यहाँ पे वर्ड है हमारा टेंडेंसियस, ठीक है। अब टेंडेंसियस एक वर्ड से मिलता जुलता है जिसको, जिसको हम लोग बोल सकते हैं टेंडेंसी, ठीक है, ये टेंडेंसी से मिलता जुलता है, ठीक है, टेंडेंसी। अब टेंडेंसी का मतलब होता है झुकाव, ओके, इसका मतलब होता है झुकाव, किसी की तरफ झुकाव होना, ठीक है। तो अगर आपका किसी की तरफ झुकाव है, आप सपोज करिए कोई इंसान है जिसकी तरफ आपका स्पेशल झुकाव है, ठीक है, आप उसको बहुत मानते हैं, तो क्या होगा अगर तो आपको चुनने के लिए किसी का पक्ष, तो अगर आप उसके और किसी के बीच में कोई किसी में से अगर आपको किसी को सपोर्ट करना होगा ना, तो जिसके तरफ आपका झुकाव होगा आप उसके तरफ क्या करेंगे, उसको अपना आप, आप उसको ज़्यादा सपोर्ट कर पाएंगे, ठीक है, उसको ज़्यादा हम लोग वो क्या कर पाएंगे, सपोर्ट कर पाएंगे, ठीक है। जिसके तरफ आपका ज़्यादा झुकाव होगा आप उसकी तरफ ज़्यादा उसका पक्ष दे पाएंगे, ठीक है, उसको उसका पक्ष ले पाएंगे, ठीक है, उसको सपोर्ट कर पाएंगे। तो इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। टेंडेंसियस को हम लोग टेंडेंसी से याद कर सकते हैं। टेंडेंसी का मतलब होता है झुकाव, और जिसका, जिसकी तरफ हमारा ज़्यादा झुकाव होता है हम उसका पक्ष आराम से ले सकते हैं, मतलब उसका पक्ष हम लेंगे, जाहिर सी बात है ना कि हम लोग क्या करते हैं अपने सारे, अ, जो है सब चीज़ें भूल के उसका पक्ष ले लेते हैं कि हाँ ये तो हमारा खास, अ, फ्रेंड है या फिर कुछ भी है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला हमारा वर्ड है टेनमेंट्स, ठीक है। इसका मतलब होता है निवास स्थान, a large building divided into apartment. तो देखिए इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, यहाँ पे टेन और दूसरा मैन, ठीक है, टेन मैन, तो मैन मतलब होता है आदमी, ठीक है, बहुत मतलब एक से ज़्यादा, और टेन मतलब दस, ठीक है। तो जहाँ पे दस आदमी रह रहे हैं उसको हम लोग उनका निवास स्थान कह सकते हैं, ओके। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। उसके बाद हमारा अगला वर्ड है टर्स। टर्स का मतलब होता है संक्षिप्त या फिर कंसाइज या फिर यूजिंग फ्यू वर्ड्स। तो संक्षिप्त टर्स, तो टर्स को हम लोग ना, अच्छा टेरेसा से अगर इसको आप रिलेट करिए, टेरेसा मतलब मदर टेरेसा। अच्छा जो मदर टेरेसा हैं उनको हम लोग संक्षिप्त में बोलते हैं टेरेसा, मदर टेरेसा उनको हम संक्षिप्त बोलते हैं। उनका जो अगर आप नाम याद करिए तो किसी को उनका नाम नहीं याद होगा क्योंकि उनका नाम बहुत बड़ा है। मदर टेरेसा का जो रियल नेम है वो बहुत बड़ा है, इसलिए हम लोग उनको शॉर्ट में क्या बोलते हैं, टेरेसा बोलते हैं, ठीक है। तो टर्स को हम लोग टेरेसा से रिलेट कर लेंगे। टेरेसा क्या है, उनका संक्षिप्त, मतलब संक्षिप्त में हम लोग बोलते हैं, ठीक है। आप लोग सब लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा मदर टेरेसा का रियल नेम क्या है, ओके। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड है यहाँ पे टम्पिंग। टम्पिंग का, थम्पिंग, थम्पिंग का मतलब होता है महत्वपूर्ण या फिर एक्सट्रीमली ग्रेट और इम्पोर्टेंट, ठीक है। तो थम्पिंग को हम लोग थम से रिलेट कर सकते हैं कि अगर हमें क्या करना होता है, कोई भी इंसान बहुत ही महत्वपूर्ण काम करने जा रहा हो तो उसे थम हम देते हैं, थम दिखा कर उसे हम ऑल द बेस्ट बोलते हैं, ठीक है, ऑल द बेस्ट बोलते हैं। या फिर थम्स अप मतलब थम कर दिखाते हैं अगर हमें किसी को जो है, अ, जो है कुछ भी इंक्रीज़ करना होता है कोई भी काम करने के लिए, ठीक है, इंकरेज करना होता है, तो इस टाइप से हम लोग याद कर सकते हैं कि अगर कोई महत्वपूर्ण काम करने के लिए जा रहा है तो, तो उसे हम थम दिखा करके बेस्ट ऑफ लक बोलते हैं, ओके। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। उसके बाद हमारा अगला वर्ड यहाँ पे है थंडर। तो थंडर का मतलब ही होता है गर्जन, ठीक है, गर्जन जो बिजली की गर्जा, गर, जो गरगराहट होती है ना उसे हम लोग बोलते हैं थंडर। तो ये सबको पता होगा, थंडर मतलब होता है गर्जन, a sudden large noise from the sky, ठीक है।
तो इसका मतलब होता है थंडर। उसके बाद अगला वर्ड है हमारा थंडर बोल्ट, ठीक है। अब जब इसमें थंडर आ ही रहा है तो उसको इसका मतलब ही बिजली की कड़कड़ाहट या बादल की गर्जन ही होता है। A flash of light and sound thunder, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो ऊपर है थंडर मतलब होता है इसमें सिर्फ आवाज़ आ रही है, और इसका थंडर बोल्ट का मतलब होता है आवाज़ भी आ रही है और चमक भी है, ठीक है। जो फ्लैश लाइट जलती है ना, लाइटिंग भी हो रही है, ठीक है। इसको हम लोग इस टाइप से रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट वर्ड है हमारा टिमिड। टिमिड का मतलब होता है डरपोक, लैकिंग करेज या फिर कॉवर्डली। तो सबको पता होगा टिमिड का मतलब क्या होता है, डरपोक होता है, कॉवर्डली होता है, ठीक है। तो उसके बाद देखिए टिप और टो, लास्ट वर्ड हमारा है टिप टो। इसका मतलब होता है पैरों की उंगलियों पर चलना, to walk on toe with heels not touching and ground, ठीक है। मतलब पैरों की उंगलियों पर चलना या फिर दबे पाँव चलना। तो देखो टो मतलब होता है उंगली, ठीक है। टो मतलब सबको पता है पैर की उंगलियां होती हैं, टो। और टिप मतलब होता है कि सिर्फ उंगली को मतलब हल्का हल्का सा टच करा करके टिप, उंगली की टिप पे, टिप से चलना, ठीक है। मतलब हल्का हल्का सा टच करा करके चलना। तो I hope आप लोगों को थर्टी के थर्टी वर्ड्स बहुत ही आराम से याद हो गए होंगे। तो चलिए हम लोग फटाफट से इसका एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो देखिए आज का हमारा फर्स्ट वर्ड था यहाँ पे स्ट्रेंजर। तो स्ट्रेंजर को हमने इसको हमने याद किया था स्ट्रेंजर से कि स्ट्रेंजर अगर किसी आप स्ट्रेंजर के साथ जाते हैं तो अगर उसकी आपसे दुश्मनी है तो वो आपका गला घोट करके आपको मार भी सकता है, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड आज का था स्ट्रिंग, स्ट्रिंजेंट, ठीक है। तो इसको हमने याद किया था यहाँ पे स्त्री और जेंट से, ठीक है, कि कोई स्त्री और जेंट मतलब स्त्री आपका हिंदी का वर्ड है, जेंट आपका जो जेंट्स है ये आपका इंग्लिश का वर्ड है, ठीक है। तो इसको हमने याद किया था कि जो जेंट्स, जो स्त्री होती है वो जेंट्स के मुकाबले क्या होती है, जो जेंट्स होता है वो स्त्री से ज़्यादा कठोर होता है, ठीक है। इसको हमने ऐसे याद किया था कि इस जो जेंट्स होता है वो स्त्री से ज़्यादा कठोर होता है, ठीक है। उसके बाद अगला वर्ड हमारा था स्ट्रोक, इसको हमने याद किया था, इसका मतलब होता है थपकी, इसको हमने याद किया था रो के। देखो यहाँ पे एक वर्ड है रो के, रो के आ रहा है तो उसको हमने ऐसे याद किया था अगर कोई बच्चा रो रो के अपनी माँ को परेशान कर रहा है तो वो क्या करेगी, वो थपकी दे देगी, उसे सुला देगी कि चलो इसे नींद आ रही है इसलिए रो रहा होगा, ठीक है। उसके बाद आज का हमारा अगला वर्ड है यहाँ पे सबड्यू। तो सबड्यू को हमने याद किया था सब ड्यू। सब लोग क्या करते हैं, जब सब लोग काम कर करके थक जाते हैं तो अपनी तीव्रता मतलब जो काम की स्पीड होती है, जो काम का फोर्स होता है उसको कम करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ सब लोग बैठ करके ड्यू पीने लगते हैं, ठीक है। तो इसको हमने ड्यू मतलब माउंटेन ड्यू से याद किया था कि सब लोग क्या करते हैं, ड्यू पीने लगते हैं, सब ड्यू, इसको हमने सब ड्यू से याद किया था कि सब लोग ड्यू पीने लगते हैं और अपने काम की तीव्रता को, अपने काम के फोर्स को कम कर देते हैं, ठीक है। ड्यू पी करके फिर रिलैक्स होकर के काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड था यहाँ पे सबस्टेंशिएट, इसका मतलब होता है वक्तव्य को प्रमाणित करना। तो उसको हमने याद किया था सब स्टैंड ईट, मतलब उनके वहाँ एक लोगों के वहाँ दावत थी तो उनके वहाँ बैठने वाली व्यवस्था थी, लेकिन सब लोग खड़े होकर के खा रहे होते हैं तो वो कहते हैं कि भाई आप लोग प्रमाणित करिए कि जब बैठने की व्यवस्था तो आप लोग खड़े होकर के क्यों खा रहे हैं, ओके, क्योंकि खड़े होकर खाने में आप लोगों को तकलीफ हो रही होगी, क्योंकि, क्योंकि खड़े होने वाला कोई फंक्शन नहीं था, मतलब यहाँ पे खड़े होने की कोई व्यवस्था ही नहीं है, ठीक है।
उसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारा था सब टेरफ्यूज़, तो इसको हमने याद किया था सब तार फ्यूज़, ठीक है। इसका मतलब होता है कुछ हासिल करना लेकिन गलत तरीके से। एक चोर आता है, वो चोरी करने के लिए क्या करता है, किसी जिसके घर में चोरी करने वाला होता है उसके घर के सारे तार फ्यूज़ कर देता है, फिर गलत तरीके से उनके घर के जो सामान होता है उसको हासिल कर लेता है, ठीक है। तो उसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे। नेक्स्ट हम उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड था यहाँ पे सबटल, ठीक है। तो इसका, इसका मतलब होता है सूक्ष्म और बारीक लेकिन महत्वपूर्ण काम करना, ठीक है। तो अब देखो इसको हमने याद किया था सब टेल, मतलब सब लोग, सब ये हिंदी वाला, और टेल मतलब इंग्लिश वाला, टेल मतलब बात करने वाला, ठीक है। तो अब देखिए एक लोग होते हैं, उन्होंने अपने घर में जो बाहर का पैटर्न बनवाया होता है, तो कुछ पैटर्न बहुत बड़ा बड़ा सा अच्छा सा बनवाया होता है और कुछ थोड़ा सा पैटर्न बहुत ही बारीक बारीक सा उस पर वर्क कराया होता है। तो लोग आते हैं, सब लोग उनके जो बारीक वाला पैटर्न होता है उसको देख करके सब लोग उसी के बारे में बात करते हैं, ठीक है। सब टेल, सब लोग उसी बारीक पैटर्न के बारे में बात करते हैं। तो वो जिनका घर होता है वो अपने घर में कहते हैं कि जो बारीक पैटर्न है हमारा सूक्ष्म वाला वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, इसलिए सब लोग उसी के बारे में बात कर रहे हैं। जो बड़ा बड़ा सा पैटर्न है उसके बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारा है सेक्यू, इस, इसका मतलब होता है समय पर सहायता करना है, ठीक है। अब देखो इसको हमने ऐसे याद किया था सेक, सक और शक मतलब शक वाला, ठीक है, शक और एक इसको हमने याद किया था कि हस्बैंड वाइफ होते हैं ना, तो उनकी वाइफ हमेशा शक करती है कि भाई मेरा हस्बैंड बाहर जाता है, पता नहीं क्या करता है, किससे बात करता है। और जब उसकी वाइफ को उसकी ज़रूरत होती है, मतलब उसको हेल्प चाहिए होती है, तो हस्बैंड नहीं आता है, तो वो मतलब वाइफ बहुत गुस्सा आ जाती है, वो कहती है तुम समय पर मेरी सहायता करने नहीं आए। तो उसका हस्बैंड कहता है कि तुम शक और कर लो, ठीक है, इस टाइप से उसको टॉन्ट मारता है कि तुम शक और कर लो, फिर मैं आऊँगा तुम्हारी हेल्प करने, ओके। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड था सूली, तो सूली को हमने याद किया था, इसका मतलब होता है दाग लगाना, इसको हमने याद किया था सूली से कि सूली होती है ना, राजा महाराजा इस पे लटका देते थे लोगों को। तो इसको हमने याद किया था कि अगर आप किसी भी अच्छे इंसान के दामन पे दाग लगाने की कोशिश करेंगे तो आपको सज़ा में सूली पे लटका दिया जाएगा, ठीक है। इसको हमने इस टाइप से रिलेट करके याद किया था। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड है यहाँ पे सल्ट्री, इसका मतलब होता है उमस भरा, इसको हमने याद किया था सन और सन प्लस तेजी, तेज, तेजी से याद किया था, ठीक है। अगर सन जो है, जो सूरज अगर तेजी से चमक रहा है, बहुत तेजी से चमक रहा है, तो इसका मतलब है कि दिन आज कैसा होने वाला, बहुत ही उमस भरा, बहुत ही गर्मी वाला दिन होने वाला है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा सैम्पटुअस, ठीक है, इसका मतलब होता है भरपूर या फिर ऑन इट्स ओवन, ठीक है। तो इसको हमने याद किया था सम, सैम, ठीक है, इसको हमने याद किया था सैम, सैम नाम का एक लड़का होता है, वो कहता है पता और अस, ठीक है। वो अपने क्लासमेट से कहता है तुम लोगों को, सैम कहता है कि तुम लोगों को पता है कि हमारे अस मतलब होता है हमारे, ठीक है, कि मेरे घर में मतलब किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, ठीक है। वो कहता है कि मेरे वहाँ किसी चीज़ की कमी नहीं, मेरा घर एकदम भरपूर है हर चीज़ों से, हर चीज़ से, हर टाइप की लग्जरी से, हर टाइप के रुपए, पैसे, धन, दौलत मेरे पास सब कुछ है, क्योंकि मेरे पापा बहुत ही बड़े बिजनेसमैन हैं, ठीक है। तो सैम इस टाइप से अपनी क्लासरूम क्लासमेट से साथ सबसे कहता है कि मेरा घर जो है हर चीज़ से भरपूर है, ठीक है। इस टाइप से इसको हम लोग रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारा था स्यू मोटो, ठीक है। तो उसको हमने याद किया था सुनो मोटो से, ठीक है, कि एक लड़की होती है बहुत ज़्यादा मोटी होती है, तो उसकी जो क्लासमेट होती है वो कहती है सुनो मोटो, अगर तुम्हें अपना मोटापा कम करना है तो तुम्हें खुद से हेल्प, अपनी हेल्प करनी होगी, तुम्हें खुद ही मेहनत करनी होगी, इसमें कोई और कुछ भी नहीं कर सकता, ओके। उसके बाद नेक्स्ट हमने याद किया था सर्ज। सर्ज का मतलब होता है तीव्रता से बढ़ना, तो उसको हमने याद किया था मर्ज, कि अगर आपके अंदर कोई भी मर्ज है, कोई बीमारी है, तो जब तक कि बीमारी धीमे धीमे अपना काम करती है, मतलब धीमे धीमे बढ़ती है, तब तक कि क्या करता है, कोई भी डॉक्टर के पास दिखाने नहीं जाता। लेकिन जैसे ही मर्ज बहुत तीव्रता से बढ़ने लगती है, वैसे सब परेशान होने लगते हैं, ठीक होने लगते हैं, ठीक है। तो सर्ज को हमने याद किया था मर्ज से, इसका मतलब होता है तीव्रता से बढ़ना, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगला मीनिंग था हमारा स्वेद। स्वेद को हमने याद किया था स्वेट से, ठीक है। स्वेट मतलब पसीने वाला स्वेट, ठीक है। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्वेट आ रहा है तो उसको साफ करने के लिए आपको एक कपड़ा, एक हैंकी टाइप का कुछ चाहिए होगा, ओके। उसके बाद देखिए साइको फैंसी मतलब होता है चापलूसी, इसको हमने याद किया था साइको और फैंसी से, कि अगर आपको कोई फ्रेंड बहुत ही साइको है और अगर आप उससे बहुत ही फैंसी फैंसी बहुत चापलूसी भरी बातें करते हो तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमने याद किया था सिम्पो सिम्पोसियम को हमने याद किया था सिम पोजीशन से, ठीक है, कि एक लड़की होती है जिसका नाम सिम होता है और उसके बॉस जो है एक ऑफिशियल मीटिंग रखते हैं, तो वो जो सिम होती है वो फ़ोन चला रही होती है, तो उसके बॉस कहते हैं सिम अपनी पोजीशन लो, सब लोग मीटिंग में जा रहे हैं, मतलब मीटिंग मैंने ऑर्गेनाइज करी है तो चलो मीटिंग में अपनी पोजीशन लो, ठीक है। तो इस टाइप से इसको हम लोग याद कर लेंगे, ओके। उसके बाद देखिए अगला अगला वर्ड हमारा यहाँ पे है सिन सिंक्रोनाइज, ठीक है। इसका मतलब होता है एक ही समय पर, इसको हमने ऐसे ही रिलेट करके याद कर लिया था, सिर्फ आप इसको दो तीन बार पढ़िएगा तो आपको याद हो जाएगा। उसके बाद देखिए टेंजिबल, तो टेंजिबल का मतलब होता है जिसे छूकर महसूस किया जा सके, ठीक है। तो इसको हमने याद किया तंग, ठीक है। एक बच्चा क्या करता है, एक आंटी एक लेडी को बार बार छू छू करके तंग करके करके परेशान करता है, ठीक है, छू करके भाग जाया करता है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है टाउ ड्राई, तो टाउ ड्राई को हमने याद किया था टॉवेल ड्राई, ठीक है, कि अगर कोई आपके पास बहुत ही सस्ती और भड़कीली टॉवेल है तो आपको उसको जो है किसी को भी दिखाना पसंद नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस टाइप से हमने इसको याद किया था, सस्ता और भड़कीला, ओके। उसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारा था टेमेरिटी। टेमेरिटी का मतलब होता है हिम्मत, और इसको हमने याद किया था द, ये देखिए यहाँ पे आ रहा है द मेरिट, ठीक है, कि अगर आपके अंदर कोई योग्यता है ना तो आपको सबसे बातचीत करने की और आपके अंदर हिम्मत ऑटोमेटिक ही आ जाएगी, आपको जो है उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो अगर आपके अंदर आपके अंदर कोई योग्यता है तो आपकी हिम्मत जो है ऑटोमेटिक आपके अंदर आ ही जाएगी, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारा था टेम्परेट, इसका मतलब होता है संयम रखने वाला। इसको हमने याद किया था टेम्पर एट। टेम्पर का मतलब होता है गुस्सा। अगर आप अपने गुस्से को खा लेते हैं, गुस्से पर कंट्रोल कर लेते हैं तो आप बहुत ही संयम वाले व्यक्ति कहलाएंगे। उसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारा था टेम्प टेम्पेस्टियस, ठीक है, इसको हमने याद किया, इसका मतलब होता है प्रबल भावना से ओतप्रोत। इसको हमने टेम्पल, टेंपल से याद किया था। टेंपल मतलब होता है मंदिर, और अगर आप मंदिर में जाएंगे, अपने भगव-, भगवान जी के सामने अपनी बातें कहेंगे, उनके साथ जो है जो भी आपकी प्रॉब्लम्स होगी वो सब शेयर करेंगे, तो आप बहुत ज़्यादा ओतप्रोत हो जाएंगे अपनी प्रबल भावनाओं से, मतलब आपकी जो भावनाएं बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगी, आपकी एक स्ट्रांग कनेक्शन हो जाएगा उनके साथ, ठीक है। तो उसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारा था टेनमेंट्स, ठीक है, इसका मतलब होता है नहीं, इसके ऊपर एक वर्ड और वर्ड है टेंडेंसियस, ठीक है, इसका मतलब होता है किसी, किसी मत का पक्षधर होना। इसको हमने टेंडेंसी से याद किया था। टेंडेंसी का मतलब होता है झुकाव, अगर किसी इंसान की तरफ आपका झुकाव है तो आप उसी का पक्ष लेंगे, ऑटोमेटिक आप उसी का पक्ष लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारा था टेनमेंट्स। टेनमेंट्स को हमने याद किया था टेन मेंस से, ठीक है, कि अगर दस आदमी कहीं पे रह रहे हैं तो उनको उसका हम निवास स्थान कह सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे रह रहे हैं उसको हम उनका निवास स्थान कह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड था टर्स। तो टर्स का मतलब होता है संक्षिप्त, इसको हमने याद किया था टेरेसा से, कि जो मदर टेरेसा हैं उनको हम लोग टेरेसा संक्षिप्त में बोलते हैं, बल्कि उनका नाम बहुत ही लंबा है, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड था थम्बिंग, थम्पिंग। तो थम्पिंग का मतलब होता है महत्वपूर्ण, इसको हमने याद किया था कि अगर कोई महत्वपूर्ण काम करने जा रहा है तो उसे हम अपना थम दिखा करके, थम मतलब अंगूठे वाले थम से हमने याद किया था कि आप अपना थम दिखा कर उसे बेस्ट ऑफ लक बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड है थंडर। तो थंडर का मतलब सबको पता है गर्जना होता है, और उसका इसके अगला भी वर्ड है थंडर बोल्ट। तो थंडर बोल्ट का मतलब भी होता है बिजली का जो है कड़कना। इसका मतलब सिर्फ गर्जन होता है, इसका मतलब होता है बिजली की जो है गर्जन भी और साथ में जो फ्लैश जलती है वो भी, ठीक है। उसके बाद अगला वर्ड हमारा टिमिड। टिमिड का मतलब सबको पता है कि जो डरपोक होता है, कावर्ड होता है, ठीक है। उसके बाद टिप टो, तो टो का मतलब होता है पैरों की उंगलियाँ और टिप मतलब होता है जो आगे का भाग होता है, ठीक है। तो पैरों की उंगलियों से अगर कोई चल रहा है, मतलब बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है, तो उसे हम लोग बोलेंगे टिप टो, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को आज के थर्टी के थर्टी वर्ड्स बहुत ही ईजिली याद हो गए होंगे। तो अगर आपको कुछ सजेशन देना है तो आप, आप कमेंट बॉक्स में जो है बता सकते हैं। कोई भी चीज़ मुझे सुधार करने की ज़रूरत है तो प्लीज़ आप ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। एंड अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you.